कक्षा बारह का विषय भूगोल मॉडल पेपर है, यानी कि सब्जेक्ट है आपका भूगोल का है। यहाँ पे आपको जो समय दिया रहेगा वो तीन घंटे का और पंद्रह मिनट का दिया रहेगा, यानी कि आपको राइट करने के लिए तीन घंटे और आपका जो प्रश्न पत्र होता है वो पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट का समय दिया रहता है। पूर्णांक आपको दिया रहेगा सत्तर नंबर का पूर्णांक और तीस नंबर आपके जो प्रैक्टिकल होते हैं, यानी कि आपको स्कूल से मिलता है, यानी कॉलेज से आपको तीस नंबर मिल जाते हैं और आपका जो पेपर आता है वो सत्तर नंबर का आता है। पूरा मिला के आपका सौ नंबर का ये पूरा का पूरा पेपर होता है। नोट दिया रहता है, प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थी विद्यार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने हेतु निर्धारित है। निर्देश दिया है, सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। प्रश्न संख्या एक से आठ तक आपका बहुविकल्पिक प्रश्न है और प्रश्न संख्या नौ से जो सोलह तक का है वो अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। चौथे नंबर पे आता है प्रश्न संख्या सत्रह से जो बाईस तक का लघु उत्तरीय प्रश्न आएगा, यानी कि उससे थोड़ा सा बड़ा राइट करने को आएगा। और प्रश्न पत्र जो तेईस से और चौबीस है वो दीर्घ यानी बड़ा आएगा, दीर्घ मतलब बड़ा होता है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आएगा। और प्रश्न पत्र जो संख्या है वो पच्चीस और छब्बीस का, तो वो मानचित्र यानी कि मानचित्र संबंधित प्रश्न आपको दिए रहेंगे। उपयुक्त रेखा मानचित्रों एवं आरेखों द्वारा अपने उत्तर की पुष्टि करना रहेगा। बहुविकल्पी आपका प्रश्न है, फर्स्ट आता है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव भूगोल का उपागम नहीं है? यानी आपको चार ऑप्शन दिए रहेंगे जिसमें से एक आपका ऑप्शन सही रहेगा, उस पर आपको सही का निशान लगाकर राइट करना है। तो निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव भूगोल का उपागम नहीं है? क है क्षेत्रीय विभिन्नता, मात्रात्मक क्रांति, स्थानिक संगठन, अन्वेषण और वर्णन। दूसरे नंबर पे आता है मानव विकास की अवधारणा निम्नलिखित में से किस विद्वान की देन है? पहला है प्रोफेसर अमर्त्य सेन का और दूसरा है डॉक्टर महमूद उल हक का और तीसरा है एलन सी सेम्पुल का और चौथा है रेडजेल। ठीक है, तो आपके ये चार ऑप्शन हैं जिसमें सही और सही का निशान लगा दीजिएगा। थर्ड नंबर पे आता है निम्नलिखित देशों में से किस देश में सहकारी कृषि का सफल परीक्षण किया गया है? क है रूस, ख है डेनमार्क, ग है भारत और चौथे नंबर पे है नीदरलैंड। चौथा है ऑप्शन, निम्न में से किस प्रकार की बस्तियां सड़क, नदी या नहर के किनारे होती हैं? क है वृत्ताकार, चौकपट्टी, रेखीय, वर्गाकार। ये चार ऑप्शन है जिसमें से एक ऑप्शन आपका सही है।
पांचवें नंबर पे आता है आपका, सन 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य के में नगरीय जनसंख्या का अनुपात सर्वाधिक है? यानी कि जो जनसंख्या है आपका वो का अनुपात सर्वाधिक है। पहला है तमिलनाडु में, ख है महाराष्ट्र में, ग है केरल में और घ है गोवा में। जिसमें से इसमें से एक ऑप्शन आपका सही है, उस पर सही का निशान लगा दीजिएगा। छठवें नंबर पे आता है, निम्नलिखित में से कौन सा नगर नदी तट पर अवस्थित नहीं है? आगरा, भोपाल, पटना, कोलकाता। सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन स्थापित किया गया था? पहला है कलपक्कम, ख है नरोरा, ग है राणा प्रताप सागर और घ है तारापुर। आठवें नंबर पे आते हैं, निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सी है? ग क है ब्रह्मपुत्र, ख है सतलुज और ग है यमुना, घ है गोदावरी। नेक्स्ट आते हैं, ये सब आपके बहुविकल्पी जितने भी प्रश्न थे सब एक एक नंबर के थे। नीचे आते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न, यानी कि अति लघु मतलब सब बहुत ही छोटा, यानी कि एक दो लाइन के ये आपको आंसर देने होते हैं, जो कि आपका एक एक क्वेश्चन दो दो नंबर का होता है। तो नौवां है, रेटजेल के शब्दों में मानव भूगोल को परिभाषित कीजिए। यानी कि जो रेटजेल है उसके उनके शब्दों में आपको मानव भूगोल को परिभाषित करना है। दसवां क्वेश्चन है, जनन जननांगिक संक्रमण का उपयोग कहाँ किया जाता है? ये आपका दो नंबर का क्वेश्चन है। ग्यारहवां नंबर है, मानव विकास के चार प्रमुख घटकों के नाम लिखिए। यानी जो मानव विकास के चार प्रमुख घटक हैं उनके नाम राइट करना है। बारहवां है, चिकित्सा पर्यटन किसे कहते हैं? यानी जो चिकित्सा पर्यटन है किसे कहते हैं, ये भी दो नंबर का है। तेरहवां है, आर्थिक दृष्टि से भारत की जनसंख्या को कितने भागों में बांटा गया है? यानी आर्थिक जो दृष्टि से भारत की जनसंख्या को कितने भागों में बांटा गया है, ये भी दो नंबर का क्वेश्चन है। भारत की चौदहवां क्वेश्चन है, भारत की उच्चतम साक्षरता दर किस राज्य की है तथा इसकी साक्षरता प्रतिशत भी लिखिए। यानी अगर आप पूरा लिखेंगे भारत की उच्चतम साक्षरता दर किस राज्य की है, यानी कि अगर आप राज्य का नाम लिखेंगे तो आपको एक नंबर मिलेगा और इसकी प्रतिशतता लिखेंगे तब जाके आपको एक नंबर मिलेगा, यानी दोनों को मिला के आपको दो नंबर मिलेगा। पंद्रहवां है, परिक्षिप्त यानी एकांकी है, बस्तियां किस प्रकार की होती हैं?
तथा ये भारत के किस राज्यों में पाई जाती है। यानी कि आप लिखेंगे बस्तियां किस प्रकार की होती हैं तो आपको एक नंबर, और ये भारत के किस राज्य में पाई जाती है राज्य का नाम लिखेंगे तो एक नंबर, पूरा मिला के आपको दो नंबर इसमें मिलेगा। सोलहवां है, धात्विक खनिज एवं अधात्विक खनिज में कोई दो अंतर बताइए। धात्विक खनिज में अंतर लिखना है और अधात्विक खनिज में अंतर आपको राइट करना है। नेक्स्ट आता है लघु उत्तरीय प्रश्न। अति लघु का मतलब होता है कि बहुत छोटा और लघु का मतलब होता है कि उससे थोड़ा सा बड़ा। तो सत्रहवां नंबर पे आता है, मानव भूगोल किस प्रकार अन्य सामाजिक विज्ञानों से संबंधित है। यानी जो मानव भूगोल है वो किस प्रकार अन्य सामाजिक विज्ञानों से संबंधित है। अगर आप ऐसा पूरा राइट करेंगे, यानी कि अगर आप पाँच छः लाइन में राइट करेंगे तो आपको चार नंबर पूरा फिक्स है कि आपको मिल जाएगा। अठारहवां है, प्रवास के प्रतिकर्ष कारक तथा अपकर्ष कारक में दो अंतर लिखिए। ये भी आपका चार नंबर का है। उन्नीसवां नंबर पे आते हैं, उन्नीसवां क्वेश्चन, बाजारी सब्जी कृषि नगरीय क्षेत्रों के समीप क्यों की जाती है। यानी जो बाजारी सब्जी कृषि नगरीय क्षेत्रों के समीप क्यों की जाती है, तो आप उत्तर राइट कर लीजिएगा। बीसवां है, यह कहा जाता है कि भारत में जल संसाधनों में तेजी से कमी आ रही है। जल संसाधन की कमी के लिए उत्तरदायी कारकों को लिखिए। यानी आपको उत्तरदायी कारकों को लिखना है। जल जल संसाधन पे ये पूरा टॉपिक डिपेंड है, यानी कि ये टॉपिक आपके लिए बेस्ट है, इसलिए आप पूरा का पूरा ये टॉपिक पढ़ लीजिएगा भूगोल में। इक्कीसवां है, ऊर्जा के अपारंपरिक स्रोत कौन से हैं, ज्वारीय तथा तरंग ऊर्जा के विषय में लिखिए। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो भी ले सकते हैं, क्योंकि ऐसे ही पेपर आपके मॉडल पेपर आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। बाईसवां है, सतत पोषणीय विकास की संकल्पना को परिभाषित कीजिए। यानी सतत पोषणीय विकास की जो संकल्पना है उसे अगर आप परिभाषित करेंगे, यानी लॉन्ग आंसर में ये थोड़ा है, तो अगर आप पूरा लिखेंगे तो जाके आपको चार नंबर पूरे के पूरे मिल जाएंगे। सबसे लास्ट क्वेश्चन और सबसे बड़ा यानी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, यानी कि इसे आप तीन चार पाँच पेज में जितना आपका टाइम हो आपके पास उतना आप राइट करेंगे तो आपको अच्छे से अच्छे नंबर आपको बोर्ड एग्जाम में मिलेंगे। अगर मैं कहना चाहूँगी कि आप अब बोर्ड यानी लॉन्ग आंसर आप केवल तीन चार पाँच पेज में राइट करेंगे तो आपको अच्छे से अच्छे नंबर मिलेंगे। तेईसवां है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, यानी बहुत बड़ा प्रश्न।
तेईसवां, ग्रामीण एवं नगरीय बस्ती किसे कहते हैं, उनकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। अथवा, अथवा दिया है, यानी अथवा में इसका कहना होता है कि अगर आप ऊपर का अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है, यानी देख सकते हैं आप तेईसवां में आपको दो प्रश्न दिया है, यानी इसमें क्या होता है कि अथवा अगर लग जाता है तो आपको अगर पहला क्वेश्चन नहीं आ रहा है, अगर दूसरा क्वेश्चन अगर आपको आ रहा है तो आपको चाहे दूसरा करिए, अथवा वाला करिए, या फिर आपको पहला क्वेश्चन करिए, ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको कौन सा क्वेश्चन अच्छे से आ रहा है। तो ग्रामीण एवं नगरीय बस्ती किसे कहते हैं, उनकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए अथवा मानव के प्राकृतिकरण का वर्णन कीजिए। चौबीस नंबर है, भारत में जनसंख्या के घनत्व के स्थानिक विवरण को स्पष्ट कीजिए अथवा नगरों के प्रकारात्मक वर्गीकरण का उल्लेख कीजिए तथा किसी चार प्रकारात्मक नगर को उदाहरण सहित लिखिए। पच्चीसवां क्वेश्चन है जो कि आपका आधा आधा नंबर का आएगा, यानी आपका मानचित्र है। भारत में दिए गए मानचित्र में निम्नलिखित को उपयुक्त चिन्हों द्वारा दर्शाइए और उनके नाम भी लिखिए। ये सारे आपको आधे आधे नंबर के क्वेश्चन आएगा। सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य जो है उसे आप राइट कर लीजिएगा और आपको मानचित्र दिए जाएंगे कॉपी के साथ, तो आप उसमें मानचित्र को दर्शा दीजिएगा कि ये राज्य इस यहाँ पे दर्शा है, ठीक है। सेकेंड है, अधिकतम साक्षरता वाला राज्य कौन सा है, तो आप राइट कर देंगे अधिकतम साक्षरता वाला राज्य, राज्य का नाम राइट कर दीजिएगा और अपने मानचित्र में इसको भर दीजिएगा। थर्ड नंबर पे आता है मध्य प्रदेश का एक प्रमुख तांबा क्षेत्र कौन सा है। चौथे नंबर पे है गुजरात का सबसे बड़ा नगर। सारा आपको आपके मानचित्र में भरने को आएगा, आप सारे राज्य केंद्र क्षेत्र को भर दीजिएगा। पांचवा है उत्तर प्रदेश का प्रमुख परमाणु शक्ति केंद्र कहाँ है, ये भी आप जरूर भर दीजिएगा अपने मानचित्र में। फ्रेंड्स ये आप मैं बता दूं आपको कि अगर आपको मानचित्र मिले तो आपको ये नहीं करना है कि जो भी आप जैसे आ गया सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य, तो आप राज्य का नाम न लिखें और डायरेक्ट मानचित्र में भर देंगे तो उसमें आपको नंबर नहीं मिलेगा। यानी कि अगर जो कॉपी चेक करेगा वो समझ जाएगा कि आपने कुछ राइट किया ही नहीं, इसका आंसर नहीं लिखे हैं, ठीक है। इसलिए एग्जामिनर सबसे पहले प्रश्न का उत्तर देखेंगे आपकी कॉपी में, फिर जाके वो मानचित्र को देखेंगे। और ये भी मैं बता दूं कि ये ज़रूरी नहीं है कि जो एग्जामिनर अगर आपकी कॉपी चेक करे वो मानचित्र में देखे कि आपने दर्शाया कहाँ है। हो सकता है कि आपके प्रश्न का उत्तर देख के ही आपको आपके पूरे के पूरे नंबर आपको दे दे।
या फिर अगर आपको पच्चीसवें नंबर पे मानचित्र नहीं भरने आ रहा है तो मत भरिएगा या फिर उसे मत राइट करिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको अथवा में और कुछ दिया है। केवल दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए है। सॉरी, यहाँ पे मैं बता दूं आपको कि ये तो आप लोगों के लिए है और ये दृष्टिबाधित यानी जिनके आंखों में कोई प्रॉब्लम है उनके लिए ये नीचे का दिया गया है। फर्स्ट है, भारत के सबसे अधिक जनसंख्या वाले राज्य का नाम लिखिए। ये उनको और मानचित्र में राइट करने के लिए नहीं आया है, वो मानचित्र में नहीं भरेंगे, वो केवल कॉपी पे आंसर राइट करेंगे, जो कि एक एक नंबर का ये दिया है। ऊपर वाला आधे आधे नंबर का है और नीचे वाला पूरा एक नंबर का है। भारत के सबसे अधिक जनसंख्या वाले राज्य कौन सा है, नाम लिखना है। दूसरा है, भारत के अधिकतम साक्षरता वाले राज्य का नाम लिखिए। तीसरा है, मध्य प्रदेश के एक प्रमुख तांबा क्षेत्र का नाम लिखिए। चौथा है, गुजरात के सबसे बड़े नगर का नाम लिखिए। सारे एक एक नंबर के क्वेश्चन है। सबसे लास्ट और पांचवा क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का प्रमुख परमाणु शक्ति केंद्र कहाँ पर है? तो ये रहे आपके दोनों पच्चीसवां का दोनों आपके क्वेश्चंस। छब्बीस नंबर पे आते हैं, संसार के दिए गए रेखा मानचित्र में उपयुक्त चिन्हों द्वारा निम्नलिखित को दर्शाए तथा उनके नाम भी लिखिए। एशिया का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? ये भी आपके आधे आधे नंबर का है, यानी कि आपको मानचित्र में पच्चीस छब्बीस दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको मानचित्र में भरना होता है और कॉपी में उस देश का नाम, राज्य का, नगर का, क्षेत्र का, केंद्र का नाम लिखना होता है। दूसरा है, उत्तरी अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तीसरा है, जापान का सबसे बड़ा नगर। चौथा है, अमेजन बेसिन। और पांचवा है, दक्षिण अमेरिका का सबसे छोटा देश कौन सा है? और ये रहा दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए अथवा में करके दिया है। पहला है, एशिया का सबसे अधिक जनसंख्या वाले देश का नाम लिखिए। सारे के सारे आपका एक एक नंबर का क्वेश्चन है। दूसरा है, उत्तरी अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है, उसका नाम भी आपको राइट करना है। तीसरे नंबर पे है, जापान के सबसे बड़े नगर का नाम लिखिए। और चौथा है, अमेजन बेसिन कहाँ है। पांचवा है, दक्षिण अमेरिका का सबसे छोटा देश का नाम लिखिए। तो फ्रेंड्स ये रहे आपके यानी कि कक्षा बारहवीं के भूगोल का मॉडल पेपर रहा। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आपको आपके बोर्ड एग्जाम में पूरा का पूरा आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है, अगर कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं आता है, यानी कि अगर आप एक भी क्वेश्चन आपको नहीं पता है, तो मैं अपनी पिछले वीडियो में आप ट्रिक बता चुकी हूँ कि अगर आपको कुछ भी नहीं आता है तो भी आप अपनी कॉपी कैसे राइट करेंगे और अच्छे से अच्छे नंबर किस तरीके से प्राप्त करेंगे, तो वहाँ पे जाके मेरी वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। अगर और कोई सब्जेक्ट में अगर आपको प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर राइट कर दीजिएगा।